Hello everyone, welcome back to Kritika Bsc Classes. So today talking about the ICMR Indian Counselling of Medical Research, जिसमें कि ICMR JRF 2021 का फॉर्म रिलीज हो चुका है, जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसका कि application process, syllabus, eligibility criteria, paper pattern, exam pattern, age limit and fellowships and other details के बारे में फुल डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो please subscribe my YouTube channel if the join the Telegram group and Telegram channel. So let start. अगर हम ICMR JRF की बात करें तो ICMR जो है हमारा एक नेशनल लेवल एग्जामिनेशन होता है, जो कि ट्वेल्व ट्वेल्व सितंबर 2021 को संडे के दिन पेपर डिटरमाइन किया गया है, जिसकी कि एलिजिबिलिटी जो है इंडियन नेशनल कैंडिडेट्स के लिए होती है। उसकी उस पर एक अवार्ड दिया जाता है जो कि आपका JRF होता है। JRF जो है वो आपका जूनियर रिसर्च फेलोशिप्स होता है, जो कि ICMR की तरफ से मिलता है। जो the award of the JRF in the successful eligible candidate will the depend on their funding placement in a medical college. Medical college में आप ले सकते हैं या फिर किसी भी हॉस्पिटल में, यूनिवर्सिटी में, नेशनल लेबोरेटरी में, इंस्टीट्यूट्स या फिर हायर लर्निंग हायर लर्निंग कर सकते हैं या फिर लर या फिर रिसर्च सेंटर्स में आप जा सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस होते हैं आपकी JRF क्वालिफाइड करने के लिए। यहाँ पे अगर हम फेलोशिप्स की बात करें तो ये total total of 150 fellowships would be the awarded, maximum 120 fellowships would be the awarded work in the field biomedical science and the emphasis of life science में होता है, जहाँ की आपका लाइक माइक्रोबायोलॉजी होता है, फिजियोलॉजी होता है, मॉल बायो होता है यानी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी होता है, जेनेटिक्स, ह्यूमन बायोलॉजी, बायोटेक यानी बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री है, बायो इन्फॉर्मेटिक्स है, बायोफिजिक्स है, इम्यूनोलॉजी है, फार्मोलॉजी है, nursing, zoology, botany, environmental side and veterinary science की भी कर सकते हैं। अभी तो यहाँ पे एग्रीकल्चर भी आपका ज्वाइन हो चुका है, सॉयल साइंस से भी काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स हैं। वहीं अगर and others 100 candidate uh, list may be not be uh, declared uh, declared in the consider in the positions of JRF under the various research project uh, founded the ICMR के according. So the यहाँ पे 100 एडिशनल JRF होता है जहाँ की SC ST की होती है। यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोसेस की बात करें तो application process and examination fees की, तो जो फ़ी ऑफ जनरल और EWS and OBC की है वो आपका 1500 है, जहाँ की ट्रांजेक्शन चार्ज एस एप्लीकेबल है। वहीं अगर SC ST की बात करें तो एटी SC ST का जो आपका फ़ीस है वो 1200 है एंड उसका जो ट्रांजेक्शन चार्ज है वो एप्लीकेबल है। And fee for the fee for the PWBD की बात करें तो expended from the payment of fee के, जब आप पेमेंट करेंगे फ़ी की। वहीं date of filling of online application form जो वन वन जुलाई 2021 को हुआ है। लास्ट डेट जो है आपका थर्टी वन सेवन ट्वेंटी जुलाई को है, 2021 को है। And entrance exam twelve twelve September two thousand nineteen को है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसका एमएससी, एमए एंड जो इक्विवेलेंट डिग्री होगा, जिसमें कि सब्जेक्ट्स एरिया की बात करें तो वहाँ पे आपका सेक्शंस में होता है कितने सेक्शंस में आपको ज्वाइन किया। मिनिमम फिफ्टी परसेंट ओ को होना चाहिए O B C general E W S के लिए। एंड जो फिफ्टी परसेंट मार्क होते हैं वो एस सी और एस टी के लिए होना चाहिए। जहाँ की जो कैंडिडेट्स इसमें एस सी एस टी के होंगे वो फिफ्टी परसेंट एंड जो ओ बी सी जनरल और ई डब्ल्यू के होंगे वो फिफ्टी फाइव परसेंट होगा। यहाँ पे ये शेड्यूल दिया है, आप यहाँ पे पढ़ लीजिए कि क्या क्या और कैसे कैसे कौन से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप देख दे सकते हैं। As well as age limit की बात करें तो एज लिमिट जो है for the admission to the eligible test in the twenty years as well thirteen September two thousand twenty one twenty one upper age limit for the relaxable in the five years in the case candidate belonging the S C और एस टी से होना चाहिए। एंड पी डब्ल्यू बी डी जो है female candidate and three years जो होगा वो ओ बी सी कैटेगरी के लिए होगा। सिलेबस जो है आपका यू जी सी होना चाहिए and sample question for for the I C M R की वेबसाइट पे आपको जाके मिल जाएगा, जहाँ की आप सिलेबस को देख सकते हैं। मेथड ऑफ सिलेक्शंस की बात करें तो जो मोड ऑफ एग्जामिनेशंस होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी सी बी टी मोड पे होगा, पेपर ऑनलाइन होगा एंड जो ड्यूरेशंस ऑफ एग्जामिनेशन होगा वो टू आवर्स का होगा, वन ट्वेंटी मिनट्स होगा। जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन की है वो आपका twelve September two thousand twenty one Sunday के दिन है। एंड जो नंबर ऑफ शिफ्ट है वो वन शिफ्ट में होगा आफ्टरनून थ्री पी एम में। एंड जो लोकेशंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर वो twenty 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 one city of India में दिया गया है। जो लैंग्वेज ऑफ पेपर वो इंग्लिश में है। जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस होगा ऑब्जेक्टिव टाइप में होगा। और जो मार्किंग स्कीम की बात करें तो यहाँ पे मार्किंग स्कीम क्या है इसके बारे में भी हम देखते हैं। मार्किंग स्कीम की बात करें तो यहाँ पे the exam will be consider the one paper two hours duration होगा। The paper will be the consist two sections, the aptitude section section one and जहाँ की आपको फिफ्टी क्वेश्चंस होगा। जहाँ की जो scientific phenomena is the every life, second general knowledge in science and the common sense in all. This question would be the compulsory in each question carrying one mark and the subject section section से सब्जेक्ट सेक्शन जो कि सब्जेक्ट्स वाइज होगा वहाँ पे आपका बी सी बी सेक्शंस और सी सेक्शंस होगा would be the person B life science होगा एंड the जो सी सेक्शन होगा वो आपका सोशल साइंस में होगा। जो बी सी होगा वहाँ पे आपके हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, बी सेक्शन और सी सेक्शन से हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, जिसमें कि आपके सिर्फ ओनली सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं। बाकी जो सेक्शन ए है वो सबके लिए कंपलसरी होता है और बी सी में आपको सब्जेक्ट वाइज चूज़ करना है, जहाँ कि आपको सेवेंटी फाइव क्वेश्चन ही करने रहते हैं। रिजल्ट और आंसर की की बात करें तो जो रिजल्ट है वो आपका आईसीएमआर के examinations will be the uploaded ICMR New Delhi website in the three day of exam.
एग्ज़ाम के थ्री डे बाद ICMR वेबसाइट पे आपको रिजल्ट का जो आंसर की होगा वो आपका अपलोड हो जाएगा, यहाँ की आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इस वीडियो इस चैनल पे आपको हर चीज़ इस ICMR से रिलेटेड सारी अपडेट मिल जाएगी। And the list of codes की बात करें तो सब्जेक्ट कोड होगा जो कॉलम ए है आपका देख सकते हैं। एंड सिटी सेंटर्स की बात करते हैं कि इंडिया के कौन से सेंटर्स में आपका सिटी है। अहमदाबाद में uh, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, छत्तीसगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद एंड जोधपुर। जोधपुर ये सारी जो एलेवन सिटी है जो कि आपका सेंटर कोड है। एंड यहाँ पे ट्वेंटी वन सिटी रखी गई है। ट्वेंटी वन सिटी में आपका एग्जाम, यहाँ की कोलकाता भी है, लखनऊ, मुंबई, नोएडा, पटना, पुणे, राजकोट यानी गुजरात में है, श्रीनगर है, तिरुवनंतपुरम है एंड वाराणसी। ये ट्वेंटी वन सिटी हैं जहाँ की आप एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए किसी भी जगह पे आप अप्लाई कर सकते हैं जिसके भी नियर अकॉर्डिंग आपका सिटी आता हो। एज वेल एज अगर हम फेलोशिप्स की बात करें तो यहाँ पे the candidate qualified the award for JRF will be the receive fellowship from the ICMR। ICMR में जब जो भी JRF क्वालिफाइड क्वालिफाइड कर जाता है उसे ICMR की तरफ से फेलोशिप्स मिलती है। जो फेलोशिप्स होता है वो आपका thirty one thirty one thousand only होता है, पर मंथ आपको दिया जाता है। यहाँ पे सेकंड पॉइंट की बात करें तो सेकंड है आपका the durations of fellowships will be the initially be limited in the two years carrying of the monthly होता है, जहाँ की आपका thirty one thousand thirty thirty one thousand only per month आपको दिया जाता है। इसकी एनम्स होती है। वहीं अगर as submitted in the institute का असॉर्टमेंट कम्युनिटी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो एस और यानी सीनियर रिसर्च फेलोशिप्स होता है, जो JRF का मतलब junior research and senior research fellowships के इवेंट के अकॉर्डिंग कम्युनिटी के recommendation upgradation and fellow of the country JRF within the stipend in the thirty one thousand per month in the third year his year fellowship may be the terminate depending of the decision community का होता है, जो कि the total training of JRF S R S shall be not the exceed in the five years के लिए होता है। Thanks for the watching.